अलो सुरेंट्स आज उपने रीट किया है चैप्टर नंबर फॉर इन यूर लिटरेचर डिपटर यह आपकी लिटरेचर की बुक है सभी बच्चे इसमें चैप्टर नंबर फॉर रीट करेंगे आज पोके तो आब हम इसको स्टोरी को पढ़ेंगे अब हम इसमें स्टोरी को पढ़ते हैं यह टैडी है जो है इसका नाम दैनिस तो इसकी जो थी बड़े पाटी थी और हो क्या हो चुकी थी खतब हो चुकी थी ओवर ओबर भी सुनते है खतब होना दैनिस वास प्लेइंग विज आल ही स्किप्स डैनिस जो था जो इसका नाम था वो क्या पर रहा था जब हमारी बड़े पढ़ी होती है तो उसके बद हमें किप्स देते हैं सबी तो वो अपने पाटी खतम हो गई थी उसके बाद अपने किप्स के साथ खेल रहा था देर वाज files a car, a train, a reflex, a teddy player, an aeroplane, a ball and lots of other toys उसको किर्स में क्या क्या मिला था यह देखिए, कार मिली, एरोग्ले, ट्वायटे, और भी बहुत सारे किर्स उसको मिले, यह देखिए, टैडी मिला, तो इस सब के साथ हुआ है, खेर रहा था, अब हम इसका next paragraph प्रीज करेंगे, next paragraph भी देखिए, look at this picture, picture में क्या बना है, टेबल है, टेबल पर केक है, कुकीज है, नड्डू है, तो जो कुकीज रहा था, after that, डैनिस बॉट अप and went to the table for a cookie, डैनिस उठ गया, और कहा गया, टेबल के पास किया, क्या लेने किया, कुकी लेने किया, यह देखिए कुकीज रखिए ना, इसका मैच बॉक्स बड़ा था, उसने देखा, he saw what his father did, it to light the two candles on his cake, हम अपने बढ़ने केक पे केक पे केंडल जलाते हैं न, तो ऐसे ही, डैनिस ने अपने पापा को देखा, कि मैच बॉक्स की हर्प से, उन्होंने दो केंडल जलाई, और उसके केक के उपर रख दी, उसने ऐसा करते हुए देख लिया था, नेक्स पैरग्राफ पे देखिए क्या है, डैनिस तुक दा मैच बॉक्स एड वेट एड सेट अमांग दा ट्वाइस, उसने मैच बॉक्स में से एक स्टिक निकाल थी, निकाल की क्या किया, जब मच इसके तिली को, उसके उपर रख करते हैं, तो उसमें से चिंगारी निकलती है, तो ऐसे ही आग निकली, एंड साइड भॉक्स एनम करा साइड से और चिंगारी निकली, आज तक आज के लिए बच्छों काम ने लेगी स्कोरी बस कितने ही करनी है ओके थैंक यू